नमस्कार किसान साथियों, मेरा नाम गमेर सिंह राणावत है और आप देख रहे हैं kheti kisani यूट्यूब चैनल। किसान साथियों, जैसे कि आप जानते हैं कि इस चैनल पर सिर्फ सिर्फ आपको मिलने वाली है kheti kisani यानी कि kheti badi की जानकारी। तो आज आपको मैं बताने जा रहा हूँ मेरे ही फार्म हाउस से एक ऐसी जानकारी दे रहा हूँ जो शायद आपको पता नहीं है और आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो जाए। मैंने भी इस जानकारी के लिए काफ़ी रिसर्च की है क्योंकि मैं भी आपका एक युवा न, न, नया किसान ही हूँ और जो मैं जैविक खेती कर रहा हूँ। किसान साथियों, हुआ क्या है कि आज यानी कि मैंने जो मेरा गार्डन तैयार किया है बागवानी में का, उसको सवा महीना कंप्लीट हो चुका है। और सवा महीने में देखे क्या कि पहले तो अमरूद के पौधे इतने अच्छे चल रहे थे और धीरे धीरे क्या है उसके पत्ते पीले पड़ने लग गए। पत्ते पीले पड़ने लग गए और कुछ पौधे सूखने लग गए, सूखने लग गए, कुछ पौधे ख़त्म होने लग गए। जो ख़त्म हुआ पौधा उसको उखाड़ा मैंने, तो उखाड़ने पर देखा कि उसका जड़ गल गई पूरी और जड़ों में छोटी छोटी गठाने आ गई है। ये मैं लाइव बता रहा हूँ आपको, सब कुछ जो मेरे साथ हुआ है वो बता रहा हूँ। अब इसको मैं, मेरे को ये पता नहीं कि इस बीमारी का क्या नाम है, कैसे है। थोड़ा सा रिसर्च किया तो इस बीमारी का नाम आया, हिंदी में बोला तो सूत्रकृमि और बाकी निमाटोड नाम से इसकी बीमारी का नाम आया है। अब ये बीमारी ऐसी बीमारी है जैसे कोरोना वायरस फैल रहा है ना, वैसे ये बीमारी है। एक पौधे से दूसरे पौधे में, दूसरे पौधे से तीसरे पौधे में पूरा नष्ट कर देता है। और ये बीमारी अभी तो यानी कि देख लो आप, मई जून का समय चल रहा है, मई खत्म होने वाली और जून स्टार्ट होने वाला है। और जैसी बारिश होगी और बारिश होने के बाद फिर से धूप निकलेगी, उस धूप में वापस से ये जो वायरस है, ये लार्वा है, वो वापस प्रकट हो जाता है, पैदा हो जाता है और ये वापस ये जड़ों में ही ये नुकसान करने लग जाता है और पौधा सूख जाता है। इस बीमारी की खास पहचान होती है, पौधे के जो पत्ते हैं वो पीले पड़ जाते हैं, पीले होते होते धीरे धीरे सूखने लग जाते हैं और सूखते सूखते वो पौधा खत्म हो जाता है। ये बीमारी ना कि अमरूद में होती है, ये बीमारी सभी पौधों में होती है। जैसे अपने शरीर में, सभी के शरीर में कैंसर होता है, कैसा आ, किसी के शरीर में कम होता है, किसी के शरीर में ज़्यादा होता है और हद से ज़्यादा हो जाता है तब अपन कहते हैं कैंसर की बीमारी हो गई। लेकिन अगर आप रिसर्च करेंगे तो हर शरीर में कैंसर होता है, हर शरीर में शुगर होता है, लेकिन उसका निश्चित एक लेवल होता है पूरा कि इतना परसेंटेज है और इतना परसेंटेज से ज़्यादा। तो वैसे कि वैसे ये भी है। ये सूत्रकृमि जो लार्वा है ना, ये बिल्कुल अदृश्य होते हैं, अपन देखें तो देखा नहीं जाता है, लेकिन आप जो सूक्ष्मदर्शी जो यंत्र है उससे अगर आप देखते हैं तो छोटे-छोटे ये लार्वा दिखते हैं। और ये लार्वा का काम क्या होता है, ये लार्वा जो पौधा है उस पौधे में जब पानी जाएगा और पानी जाने के साथ में अगर थोड़ा सा भी अगर उसकी जड़ सड़न चालू हो जाती है, जहाँ जड़ सड़न चालू होती है वहाँ ये घर बना लेते हैं। घर बना लेते हैं यानी कि जो जड़ें हैं उसमें छेद करके अंदर घुस जाते हैं।
और रिसर्च के हिसाब से इस, इनका ये कहना है कि ये छः से सात दिन में यानी कि सप्ताह में एक नर और मादा मिलकर एक हज़ार से पंद्रह सौ अंडे पैदा कर देते हैं। यानी कि अब आप देखिए कितने घातक है ये फसलों के लिए, बहुत ही घातक है ये। ये मक्का में होते हैं, जैसे अपन कहते हैं ना मक्का खड़ा खड़ा सूख गया क्या, दिमक लग गई क्या, ये Nimoted है। जो जड़ है उसमें गांठें हो जाती है, जड़ का जो मेन मूल तना है वो थोड़ा सा सड़ जाता है और स्माइल आती है उसमें से, ये इसकी पहचान है। अब बात करते हैं ये निमाटोड है तो इसकी रोकथाम क्या है। जैसा कि आपने सुना होगा जो अपने बाप दादा जो पौराणिक जो बातें हैं वो सुनते आ रहे हैं कि जैसे ही मतलब गेहूं काटे हैं अपने और फिर तेज ज़्यादा गर्मी है, गर्मी में क्या करते हैं अपन, मिट्टी पलटने वाले हल से जुताई करते हैं। यही कारण है वो मिट्टी पलटने वाले से क्या करते हैं अपन, वो जुताई कर देते हैं, ढेले कर देते हैं, फिर वो धूप होती है और धूप से वो लार्वा ख़त्म हो जाते हैं। अब दूसरा रोकथाम ये है कि ये बीमारी क्या होती है, जैसे कोरोना वायरस है ना, इधर उधर छूने से हो रहा है, वैसे जैसे इस खेत में मैंने सिंचाई की है, मेरे पैर मिट्टी से भरे हुए हैं, फिर मैं दूसरे खेत में जाऊंगा, इस खेत में फावड़ा चलाया, दूसरे खेत में यूज़ किया, तो इधर उधर इधर उधर अपन जो यूज़ करते हैं ना, उसके थ्रू ये बीमारी चली जाती है। इसमें ज़्यादातर ये बीमारी आती है गेहूँ में, आपके देखते हैं ना गेहूँ मतलब चलते चलते सूख जाते हैं, वही बीमारी है। अब इसकी रोकथाम में आपको ये ध्यान रखना है कि आप इधर उधर जा रहे हैं तो आप पैर धो के जाए, कोई भी यंत्र यूज़ कर रहे हैं आप उसको भी आप धो के यूज़ करें, वो चीज़ें सारी आपको ध्यान रखनी है। चलिए कुछ ऐसी बातें हैं जो वास्तव में आपको एक बार यूँ चकित हो जाओगे कि इससे भी ये बीमारी मिट जाती है। जो फसल है ना उसका फसल चक्र चेंज कर दीजिए। लहसुन और प्याज बोने से ये बीमारी थोड़ी सी कम हो जाती है। और सबसे ज़्यादा अच्छा जो रोकथाम है वो है गेंदा, जिसको अपन देसी भाषा में बोलते हैं हजारी। आप अपनी फसल में गेंदा बो दीजिए। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने भी जो अमरूद के पौधे लगाए हैं उसमें मैंने गेंदा की बुवाई कर दी है। और गेंदा में जो जड़ है, जड़ है, गेंदा की जड़ों में एक ऐसा इसमें जो है वो क्या करता है पदार्थ, इनकी जो लार्वा है उनको ख़त्म करने की शक्ति रखता है। तो ये चीज़ आप कर सकते हैं, गेंदा बो सकते हैं। उसके साथ में अगर आप बायो में जाते हैं, आप अगर जैविक किसान हैं तो आप इसमें Trichoderma verdy यूज़ कर सकते हैं, Pesilomicis लिलासिनस यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद में आप इसके रासायनिक में जाते हैं तो कार्बोफ्यूरन करके और काफ़ी सारी ऐसे रासायनिक है वो यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें पेस्टिसाइड यूज़ नहीं करना है। होती कोशिश आप इसको जितना मतलब जल्दी ठीक हो जाए। वैसे जैसे कैंसर की जो स्टेज होती है ना, फर्स्ट स्टेज में देसी इलाज लग गया, सेकंड स्टेज में गए डॉक्टर से भी नहीं लगा, थर्ड स्टेज में गए फिर हाई स्पेशलिटी वो उससे भी नहीं लगा। सेम ये कि ये गणित है इसमें।
तो मैंने भी रिसर्च में ऐसा देखा, किसी ने कहा भाई तंबाकू से भी इसका इलाज होता है, तो मैंने तंबाकू भी दे के देखी है, लेकिन कुछ परसेंटेज तक इनका मेरे को फ़र्क दिखा है। लेकिन जब ज़्यादा बीमारी फैल जाती है तो फिर आप Trichoderma है, Pesilomicis है, ये आप यूज़ कीजिए तो इससे काफ़ी अच्छा फ़ायदा रहेगा। तो ये Nimoted जो बीमारी है इसका आपको ध्यान रखना है और फसल को बचाना है। और अगर आपके मन में कोई भी और सुझाव है तो आप ज़रूर हमें दीजिए। इसके साथ में ही एक और बताता हूँ मैं आपको, आप जो गोबर की खाद है, सड़ी हुई खाद, वो ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें तो उससे भी ये निमाटोड का रोकथाम है। और एक और है, जो आप नीम देखते हैं, नीम, नीम के ऊपर निम्बोली होती है, निम्बोली की खली बनाकर आप अगर खेत में यूज़ करेंगे तो भी ये निमाटोड रोकथाम हो सकती है इसकी। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करते जाइए और कोई भी सुझाव हो या फिर सवाल हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में घंटी का निशान जरूर दबाना, क्योंकि आप ऐसे ही वीडियो सबसे पहले देख सके। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान, वंदे मातरम।